नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका ली के गुरुजी स्टेडी पाइंट में आज की डिक्टेशन की स्पीड होगी साड़ बड़ पिर्ती मिनट डिक्टेशन स्टाट होगी पांच सेकिंड बाद डिक्टेशन स्टाट महोदे भारत के माननिय राष्टपती जी ने अभी संसत भवन के सामने महात्मा गांधी की पिर्तीमा का अनावरण किया है राष्ट पिता के जनम दिन पर भारतिय जनता के पिर्तीनिदियो द्वारा उन्हें आज इस रूप में स्रदानजली दी गई है भारत के राष्टपती थोड़ी देर बाद ही संसद के इस केंद्रिय कक्ष में लाल बहावदुर सास्त्री जी के चित्र का भी अनावरण करने बाले हैं महात्मा गांदी ने अपनी महत्व कांच्छा प्रकट करते हुए कहा था कि वह प्रतेक व्यक्ति के दुख दर्द को दूर करना चाहते हैं इस अफसर पर बहंकर प्राकरतिक आपदा से ग्रस्त महाराष्ट की चंता की और ध्यान जाना सभाविक है गांदी जी और सास्त्री जी दोनों ही ने अपना जीवन जनसाधारण की सेवा में उनके कष्ट दूर करने में लगा दिया था आज हम भाड़तियों को उसी साहस और निस्वहाण त्याग की भावना की आवशक्ता है जिसका परिचे गांदी जी ने सुतंतृता शंगराम के दोरान दिया था गांदी जी ने वास्तव में अपने दिन संकल्ब और आत्म सक्ती के बल पर एक सक्ति साली समराज्य से तक्कर ली और विजय हुए उन्होंने एक निर्वल और सहत्र विहिन राष्ट को संभोदित करते हुए कहा था 35 करोड लोगों के इस राष्ट को हत्यारे के खंजर की विश के प्याले की बर्ची भाले अथवा गोली की आवशक्ता नहीं है इसे तो ना कहने का आत्मबल चाहिए तब से अब तक भारत में बहुत कुछ बदल गया है और आज यह देश पहले से कहीं अधिक शक्ति साली बन गया है फिर भी राष्ट की वास्तिविक शक्ति तो देश के सो करोड लोग है आज जिस नई विश्व का उदे हो रहा है उसमें एक और जहां अंतराष्टिय सहयोप्राप्त होता है वहीं दूसरी और महासक्तियों के दवाब और प्रभाव भी सेहन करने पड़ते हैं प्रभाव अतहा आज जनता में उस अदम में आत्म सक्ति को पुनह जागरत किये जाने की अवसक्ता है जिसका परिचे गांधी जी ने तब दिया था सास्त्री जी ने 1964 में ऐसे ही साहस और द्यल संकल्प का परिचे दिया था जब भारी आकमण के कारण हमारे देश की छेत्रिय अखंडिता खत्रे में पड़ गई थी बिनर्म एवं सान्ति प्रिय सास्त्री जी ने इस चिनोती का डटकर सामना किया और आकरमक को बुरी तरह हरा कर दम लिया आज गांदी को स्रिदांजली अर्पित करते हुए हमें सर्व प्रतम भारत की निर्धन और साधरन जनता का ध्यान आता है फिलिस्टब अगर आको डिक्टेशन पसंद आई यह तो सब्सक्राइब एंड लाइक करिए धन्यवाद